आज हम बनाने वाले वेज़ फ्लाव तो चलिए बनाते हैं तो अगर आपको मेरी रस्पी अच्छी लगे टेस्टी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर दीजिए और निचे कमेंट में भी बताइए कि आपको मेरी रस्पी कैसी लगी है तो चलिए अब हम समागरी दे में यह देखे वाजिटेबल सिलिये उसमें कैरेट पोटैटो और बीन्स ली और बन के टोरी महां पर नें इक के तोरी अधनिया और एक के टोरी मैंने पुदीना लिया यह देखे और आठ से दस लसुन की कलिया नी है और यहां पर ग्रीन चीली और अधरक लिए तुकड़ और तेज पत्र लिया है और यहाँ पर एक गिलास चावाल है यह देखें इस तरह का का मैंने एक गिलास ले लिया और अब हम क्या करें गे यह देखें पहले हम जो यह घ्रीन चीली अधरक है इसको डाल लएंगे इसे अच्छे से ब्लैंड कर लेंगे हमकरे गृइंड कर लेंगे लसूं की कल्या डाल लेंगे और यह देखे ढम यह भी डाल लेंगे तो अब यह देखें पेस्टो हमारी रेडि उगई है तो चलिए अब हम वेजप्लाव बनाते हैं आप यह देखें फ्रेंग्स यहां पर मैंने कुकर ले लिया है उसको हम गरम कर देंगे अच्छा से गरम कर लेते हैं इसे पहले हम कुकर हमारा गरम होगी है तो अब विसमें तू टेबल स्पून ओयल डाल देंगे अब इस तरह का एक स्पून ले ले और एक स्पून हम इसमें गी डाल देंगे यह देखे यह देखे यह देखे यह अच्छा से गरम होगी है तो जो हमने यह देखे ड्राई मसाले लिए प्रकाशने मसाले इसमें जरम हो गए है तो जो हमने अब प्याच लिए था वो डाल देंगे इसमें अब प्याच लिए था वो डाल देंगे अच्छे से प्याज को प्राउन होने तक अच्छे से पका लेंगे इसे अब यह देखें प्याज हमारे अच्छे से ब्राउन होते हैं तो अब जो यह पेस्ट है वो डालनेंगे अब अब हम वेजटेबल्स वो डाल देंगे जो यह दी थी अच्छे से अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक दो मिनट के लिए अच्छे से अब बना लेंगे इसे अब वेजटेबल्स भी हमाने थोड़े से रहें मिक्स हो गए है अब हम आपर जो मसाले लिए थे वो डाल देंगे यह मसालों का भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब चावल जो हमने एक गिलास किया थे वो डाल देंगे चावल को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं नमक आप अपने फार के अंसाथ डाल सकते हैं अ दाबल भी मिक्स हो गए है तो अब हम इसी है यह देखें दो गिलास अब हम मिष्ट में पाणी डाल देगे एक बिलास पे ने डाल दिया है तो एक बिलास और डाल देते हैं तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम फूपकर को बन कर देंगे दो विस्स लाने तक इसे हम पका देंगे चलिए फ्रेंड से एक बार आप डिख लेते हैं लाओ हमारा रेडियो पे आओगा आपि चलिए अब हम इसे करते हैं साब अब यह देखे फ्रेंड्स प्लाव हमारा रेडि होगे एक दम यम्मी टेस्टी तो अगर आपको मेरी रस्पी अच्छी लगी है तेस्टी लगी है आप भी गर में ट्राइब कीजिए और मुझे भी बताईए आपको तेरी रस्पी कैसी ल अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए बाई फ्रेंड्स